आ विडियो मा निक्षै मा पेशंट मैनेजमेंट वर्क फ्लो ने आवरी लेवा मा आवियू छे। पेशंट मैनेजमेंट ए व्यक्तिनी ओड़क अने तपास साथे शरू थाई छे। जिने लक्षणों छे। त्यार बाद परिणाम प्राप्त थाय त्या सुधी टीबी नी ट्रीटमेंट माटे तमाम संभाड चालू राखवी। ट्रीटमेंट पछी दर्दीने बे वर्ष सुधी फॉलो अप करवामा आवे छे। चालो पेशेंट मानेजमेंट ना वर्कफ्लो ने समझीए। जियारे टीबी ना लक्षणों वाळा कोई व्यक्ती डॉक्टर नी मुलाकात ले छे। त्यारे डॉक्टर पेरिफेरल हेल्थ इंस्टिटूशन अत्वा कोई योग्य यूजर तैने न्यू एन्रोल्मेंट मॉड्यूल नो उप्योग करीने निक्षय मां प्रिजम्टिव केस तरीके एन्रोल करे छे। टीबी नू डाइग्नोसिस थाई ते पछी यूजर द्वारा एन्रोल्मेंट पण करी शकाई छे। व्यक्तिने लेबोरेटरी अत्वा एक्स्ट्रे क्लीनेक मां डाइग्नोसिस मांटे अत्वा अन्य योग्य तपास मांटे मोकलवामा आवे छे। डाइग्नोसिस नी विगतो अने टीबी ट्रीटमेंट थी संबंधित अन्य तमाम पब्लिक हेल्थ एक्षन मां एंटर करे छे। आमा तेने टीबी ड्रग नू प्रिस्क्रिप्शन प्रोवाइड करवू। तेने को मोर्बिडिटीज मांटे टेस्ट करवा। तेने कनेक्ट व्यक्तियोंनू स् ज्याथी तेओ ट्रीटमेंट लई शक्षे अने शू तेओ तेनी ट्रीटमेंट विशे नोटिफिकेशन अथवा कॉल रसीव करवा मांग शे। एंड्रोल्मेंट टेस्ट डीटेल्स एंटर करवा अने ट्रीटमेंट मांटे नी शरुआत ए वन टाइम प्रोसेस छे जे जे ट्रीटमेंट सपोर्टर अत्वा स्टाफ द्वारा हाँ धर्वा मां आवती कंटिन्यूँउम प्रोसेस छे। टीबी ना पेशिंट मांटे योग्य इंटर्वल पर फॉलो अप टेस्ट करवा मां आवे छे। तेथी आ घणी वकत निक्षै मां एंटर थईल छे। एक वार ट्रीटमेंट पूरी थई जाए अने परिणाम प्राप्त थाए पची यूजर निक्षै मां केस क्लोस करे छे। चालो हवे पेशेंट नी लाइफ साइकल दर्मियान पेशेंट ना स्टेटस नू आटो केलकुलेशन समझिये। एक वार नवू इन्रोल्मेंट थई गय जो पेशेंट ना डाइग्नोस्टिक टेस्ट पॉजिटिव छे तो तेनू स्टेटस डाइग्नोसस थहेल परन्तु ट्रीटमेंट पेंडिंग नोटिफाइड मां बदलाई छे। जयारे पेशेंट ने ट्रीटमेंट आपवामा आवे छे त्यारे तेनू स्टेटस अन ट्र निक्षय मां case close थाई गयो छे तो patient नी स्थिती outcome assigned थाई जाई छे अहीं निक्षय मां patient management workflow पूरू थाई छे